नमस्कार साथियों, मैं रुचि वैष्णव स्वागत करती हूँ आपका Gyanarth Academy यूट्यूब चैनल पर। Gyanarth Academy यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो students it's my second video on tense. Tense पर मेरी सेकंड वीडियो है, तो मैं आपसे, आपको बताना चाहूँगी कि और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। And now I will teach you tense. मैं आपको टेंस पढ़ाने वाली हूँ इट्स अगेन. और टेंस के अंदर हमने जो हमारा फर्स्ट पार्ट लिया था उसमें कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे। अभी जो सेकंड पार्ट है उसमें सारे जो कॉम्पिटिशन्स एग्जाम्स होते हैं जिनमें बेसिक इंग्लिश आती है उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस हम यहाँ सॉल्व कर रहे हैं। सो विदाउट एनी डिले हम स्टार्ट करते हैं। यस सो स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगी कि टेंस आप स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं अभी तक। हमें टेंस का मतलब पता है कि टेंस का मतलब मैं आपको बेसिक लैंग्वेज में बता देती हूँ। टेंस का मतलब क्या होता है? It's time. टेंस का मतलब है टाइम से। हम जब भी टेंस की बात कर रहे हैं तो हम टाइम की बात कर रहे होते हैं, प्रेजेंट की, पास्ट की, फ्यूचर की। या तो कोई चीज़ हमारे प्रेजेंट में हुई होती है, या कोई हमारे पास्ट में हुई थी, या फिर कोई फ्यूचर में होने वाली होगी। ऐसी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करते हैं टेंस के अंदर, और इसी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो आगे हम सॉल्व करने वाले हैं। हाँ, yes, so I start the questions. Question is, he kept looking at her. देखिए ये जो क्वेश्चन बन रहा है ना, आप इसको देख के आपको ये लग रहा होगा कि ये बन रहा है क्वेश्चन ही केप्ट, यानी कि ये सब्जेक्ट है, इसके बाद ये वर्ब है, फिर ये वर्ब के साथ आईएनजी एक और वर्ब इसने यूज की है, देन यहाँ तक ऑब्जेक्ट है। देन आपको लग रहा होगा कि where he dash her before लिखा है। बिफोर यानी पहले की बात हो रही है। कहाँ की बात हो रही है? पहले की। देखिए टू टाइप्स ऑफ सेंटेंस है, एक में तो क्या बात हो रही है कंटिन्यू की, और एक में किसकी बात हो रही है? पहले की बात हो रही है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? लेट्स सी। यहाँ लिख रखा है he kept looking at her, वो उसको क्या कर रहा है? कंटिन्यू देख रहा है, उसको देख रहा है। हर का मतलब गर्ल्स के लिए, उसको देख रहा है वंडरिंग, वंडरिंग तरीके से where he dash her before, मतलब कि उसने उसे पहले कहाँ देखा था। इसका सेंटेंस यही बनेगा, ही डैश हर बिफोर मतलब पहले कहाँ देखा था। अब आप देखेंगे एवरी सीन का मतलब क्या है? देखना ही होता है। अब हैव सीन इसलिए नहीं होगा बिकॉज ये लगता है हमारे present perfect में, present perfect में। तो present perfect में ही लग रहा है तो हैव सीन नहीं होगा क्योंकि वहां क्या वर्ड लिखा है, बिफोर लिखा है, ठीक है। वॉज सीन इसलिए नहीं होगा, जब भी वॉज यूज होता है तो इसके साथ क्या लगता है, आईएनजी लगता है, तो ये वाला नहीं होगा। एंड यहाँ वॉज सीइंग दे रखा है कि इसका मतलब हो जाता है जब आईएनजी लग रहा होता है तो ये कंटिन्यू की बात कर रहा है, रहा था। तो कंटिन्यू तो ऑलरेडी वो यहाँ देख रहा है कि he kept looking at her, वो उसको देख रहा था कंटिन्यूसली, वंडरिंग, और ये सोच रहा था, मतलब वंडरिंग वो कर रहा था कि where he dash her before, उसने पहले कहाँ देखा है, उसको पहले कहाँ देखा था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हैड सीन। क्या करेक्ट आंसर होगा, हैड सीन। और क्यों करेक्ट आंसर होगा हैड सीन, क्योंकि past perfect tense के अंदर हैड जो वर्ड है वो दिया होता है और हैड का मतलब पास्ट से है, और सेकंड सेंटेंस में बिफोर वर्ड यूज कर रखा है, जो ये सेकंड सेंटेंस पूरा लिख रखा है इसके लास्ट में बिफोर यूज कर रखा है, इसलिए हमने इसका करेक्ट आंसर क्या सेलेक्ट किया है, it's had seen. Okay, now our second question is as soon as he, क्या लिखा है, as soon as he dash he went for a walk. As soon as he मतलब कि उसने क्या किया, जितना जल्दी हुआ, he, he dash he went for a walk. देखिए तो यहाँ ऐसा सेंटेंस आना चाहिए जो सेंटेंस को क्या कर रहा हो, फिनिश कर रहा हो, कंप्लीट कर रहा हो। तो अब देखिए यहाँ क्या सेंटेंस बन सकता है, he eats he went for a walk. Went है तो क्या होगा, ऑब्वियसली वेंट है तो पास्ट की बात हो रही है। जब पास्ट की बात हो रही है तो ईट्स हम प्रेजेंट के लिए यूज करते हैं, इसलिए ईट्स करेक्ट सेंटेंस नहीं बनेगा। हैज ईटन हम कब यूज करते हैं, हैज ईटन भी परफेक्ट प्रेजेंट के लिए यूज करते हैं, will eat future के लिए यूज हो रहा होगा। तो had eaten is right answer कि ही हैड ईटन, उससे वो क्या करेगा, खाना फिनिश करेगा। He went for a walk मतलब उसको खा, खाना खाकर कहाँ जाना था, वॉक पर जाना था जल्दी से, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिए, next question is I dash on this project since yesterday. अब सिंपल सा मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी सिंस लग रहा होता है, सिंस लग रहा होता है, सिंस यानी जब से, तो सिंस के साथ, सिंस के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करते हैं वो होता है हमारा have plus been plus verb की first form plus I N G and then our object. Tense का ये फॉर्मूला है कि have plus been plus verb की first form plus I N G plus object, जो आप सिक्स क्लास से लेके टेंथ क्लास तक आपने कंटिन्यू पढ़ा होगा। इट्स वेरी इजी कि हम देख रहे हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, it's right answer is a have been working, क्योंकि सिंस यस्टरडे लिख रखा है तो उसके साथ हमारा जो करेक्ट सेंटेंस मैच हो रहा है, करेक्ट वर्ड मैच हो रहा है, वो हो रहा है हैव बीन वर्किंग। अब मैं आपको बता देती हूँ वॉज वर्किंग क्यों नहीं हो रहा है, सिंस यस्टरडे दे रखा है, वॉज वर्किंग नहीं होगा। शैल वर्क यानी वर्क करेगा, फ्यूचर का हो ही नहीं सकता है क्योंकि यस्टरडे की बात हो रही है और वर्क सिंपल प्रेजेंट की बात नहीं होगी, यस्टरडे की बात हो रही है। सिंपल प्रेजेंट हमेशा, अ, जो अभी हो रहा होता है या हुआ होता है उसके लिए यूज होता है। तो have been working is the right answer. So next, our next question is if you dash hard, अगर आप क्या करेंगे, डैश हार्ड करेंगे, you will drill the nail in. तो नेल को आप क्या कर लेंगे, इन कर लेंगे, ड्रिल कर लेंगे अंदर, अ, जैसे कि कील अगर आप लगा रहे हैं, कील को ड्रिल कर रहे हैं तो आप कैसे करेंगे, अगर आप हीट करेंगे हार्ड, तो ये सिंपल टेंस बन रहा है। इफ यू हीट हार्ड, अगर आप हीट करते हैं हार्डली तो you will drill the nail in, तो आप नेल क्या कर लेंगे, इन कर लेंगे। Are heating, have heat, will heat क्या नहीं है, मैच द, uh, करेक्ट आंसर्स नहीं है। हिट बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर है। क्यों है वो मैं आपको बता देती हूँ। इफ यू विल हिट, अगर आप क्या करेंगे, इफ यू विल हीट, अगर आप हीट करेंगे so you will drill the nail, तो दोनों सेंटेंस किसके हो गए, फ्यूचर के हो गए। आर हीटिंग मतलब कर रहे हो, हैव हीट मतलब कर चुके थे, इसीलिए ये नहीं होगा। तो इसके राइट आंसर हमारा आपने देख चुके हैं। Next is, uh, question, I dash him next month. I dash him next month. Next month मतलब किसकी बात हो रही है, फ्यूचर की बात हो रही है। कंसेप्ट हमारा क्लियर है कि नेक्स्ट मंथ की बात हो रही है, इट्स मीन फ्यूचर की बात हो रही है। अब देखिए क्या होगा, फ्यूचर में विजिटेड नहीं होगा बिकॉज इट्स अ पास्ट, ये पास्ट की बात कर रहा है। हैड विजिटेड नहीं होगा, पास्ट की बात कर रहे हैं। हैव विजिटेड क्यों नहीं हो रहा है, वर्ब की थर्ड फॉर्म तो आ रही है, हैव भी है, पर I have visited him next month, no, I shall visit him next month. मैं क्या करूँगा, नेक्स्ट मंथ विजिट करूँगा। आई शैल विजिटेड हिम, मैं उसके यहाँ पे नेक्स्ट मंथ जो है विजिट करूँगा। करेक्ट आंसर हमारा शैल होगा नेक्स्ट मंथ, क्योंकि फ्यूचर की यहाँ पे बात हो रही है। Okay, yes, our next question is she dash your party if you had invited her. ये कंडीशनल सेंटेंस है, कंडीशंस बता रहे हैं कि अगर आप उसको, उसको क्या किया जाता है, इनवाइट किया जाता तो वो आपकी पार्टी क्या करेगी, अटेंड करेगी। तो यहाँ फ्यूचर की बात होगी और इस तरीके के कंडीशनल सेंटेंस में हम किस तरीके का वो यूज करेंगे, वर्ड वुड हैव यूज करेंगे। She would have gladly attend your party, she would have gladly attend your party if you had invited her. अगर आप उसे इनवाइट करेंगे तो वो आपकी पार्टी को क्या करने वाली है, अटेंड करने वाली है। Now our next question is I see a flat stretch of ground, कि आई सी अ, देखिए आई सी मतलब मैंने देखा। जब बात किसकी हो रही है, देखा की हो रही है, a flat stretch of ground, इसके बाद ऑब्जेक्ट है। तो आप देखिए प्रेजेंट सिंपल का फॉर्मूला क्या होता है, subject and directly verb, without क्या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग रखी है, दैट्स वाई ये क्या होगा, प्रेजेंट सिंपल होगा। पास्ट सिंपल इसलिए नहीं होगा बिकॉज सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है। present perfect इसलिए नहीं होगा क्योंकि हैज हैव के, के साथ हमारे यहाँ पे क्या होता है, हैज हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। और प्रेजेंट कंटिन्यू इसीलिए नहीं होगा बिकॉज यहाँ पे आईएनजी का यूज होता है, तो ऐसा नहीं है। तो इसका राइट आंसर जो था वह हमने देख लिया। Next question is I get up early and eat my breakfast, listen link the to the radio. I get up early, यहाँ लिख रखा है आई गेट अप अर्ली, मैं सुबह क्या उठता हूँ, जल्दी उठता हूँ। तो आप देखिए perfect, sorry present continuous, present continuous इसीलिए नहीं होगा, कंटिन्यू का मतलब होता है आईएनजी, तो आईएनजी यूज नहीं हो रहा है, नहीं होगा। present perfect होता तो यहाँ पे किसका यूज होता, जो वर्ब है it's mean helping verb, has have का यूज हो रहा होता, हैज हैव का यूज भी नहीं हो रहा है। प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट सिंपल में सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो आई गेट अप वर्ब की सीधी फर्स्ट फॉर्म आ रही है। और present perfect इसलिए नहीं होगा, present perfect के दो ऑप्शंस हमारे पास दिए हुए हैं क्योंकि हैज हैव नहीं दिया हुआ है। तो क्या होगा, I get up early, subject plus verb की first form, the right answer is the present simple. First नहीं है, सेकंड नहीं है, फोर्थ नहीं है, right answer is third. Okay, या next question is I was very cold that night. I was very cold that night, उस रात में से क्या था, बहुत कोल्ड था। अब देखिए वॉज का यूज हुआ है, किसका यूज हुआ है, वॉज का यूज हुआ है। तो मैं बता देती हूँ, अगर वॉज के साथ यहाँ किसका यूज हो रहा होता, आईएनजी का यूज हो रहा होता तो ये कंटिन्यू हो जाता, लेकिन यहाँ आईएनजी का यूज नहीं हुआ है तो ये पास्ट सिंपल है। वॉज का मतलब पास्ट सिंपल है। past perfect इसलिए नहीं है क्योंकि past perfect में जो वर्ब की फॉर्म होती है वॉज की जगह हैड होनी चाहिए थी। और past perfect कंटिन्यू इसलिए नहीं है क्योंकि कंटिन्यू की जब भी बात होगी, चाहे वो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यू हो, चाहे वो क्या हो, ओनली कंटिन्यू सेंटेंस हो, पास्ट कंटिन्यू हो, तो आईएनजी यूज होगा। Okay, now next question is he was looking ill. वो क्या दिख रहा था, बीमार दिख रहा था। He was looking ill. अब देखिए मैंने बताया ना कि सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देन आईएनजी अगर यूज होता है तो क्या सेंटेंस बनेगा, पास्ट कंटिन्यू सेंटेंस बनेगा। तो ही वॉज लुकिंग, ही हमारा क्या हो गया, इट्स सब्जेक्ट, वॉज हमारी क्या हो गई, हेल्पिंग वर्ब है, this is a helping verb जो पास्ट के लिए यूज होता है। देन लुक हमारा हो गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और इसके साथ क्या यूज किया गया है, आईएनजी यूज किया गया है। तो ये क्या हो गया है हमारा पास्ट कंटिन्यू, इसका राइट आंसर है। बाकी आपको इजी गोइंग पता है कि बाकी आंसर करेक्ट क्यों नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे ये बता देती हूँ। पास्ट सिंपल के अंदर क्या होता है, आईएनजी नहीं होता है, पास्ट परफेक्ट में भी आईएनजी नहीं होता है, और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यू के अंदर क्या है, हेड के साथ, हैड बीन के साथ जो है आईएनजी का यूज होता है। सो आवर क्वेश्चन इज कंप्लीटेड। जो आज हम सीखने वाले थे वो हमने कंप्लीट किया। I hope students you like my video. This is a very easy method for learning tense. ये बहुत ईजी मेथड है जो हम सीख रहे हैं टेंस को। और इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते रहें, हमें मोटिवेट करते रहें, तो हम आपके लिए न्यू न्यू वीडियोस लेकर आते रहेंगे जो आपके इंग्लिश के बेसिक कंसेप्ट क्लियर करेंगे। Thank you everyone.